यह रात का वीडियो है जो कि रात में इतना लाइट करता है यह और फैन भी चल रहा है कापी अच्छा फैन चल रहा है अलो फ्रेंड्स तो आज हम डीसी फैन बनाएंगे जो कि 12 बैटरी से चलेगा कि अजस्ट टेबल है और अपने इसाब से उसको अजस्ट करके स्पीड अब ना दिया है असेंबल करना बागी है तो इसको अब अब असब्स करेंगे मैटरील में लाया है सारा कुछ तो अभी हम दिखा रहे आपको अच्छेस्ट करने के लिए हैं यह मतलब इसके उपर और मोटर लगेगा यहां पर यहां पर इसका मोटर कहीं अंदर में गया है यह स्टेंड है जो कि इसमें बैटरी और रेगुलेटर स्वीच बगर अलगेगा और इसमें बाफर लएगा और इसका ये कवर बगर सब लएगा इस इसी में और बाकी यह फैन है और यह स्पीड कंट्रोलर है जो कि हम स्पीड को घटार बढ़ा भी सकते हैं यह सेबन नाइंटी फाइप डिसी मोटर है 12 वोल्ट से 24 वोल्ट काफी अच्छा फैन मोटर है यह और यह कि यह बैटरी है जो बैटरी मैंने और 12 एंपियर में यह काफी अच्छा बैटरी होता है और इसका लाइब भी होता है अर्जर भी मैंने अलग समगा है ताकि बैटरी का लाइब बना रहे और बैटरी खराब ही नहों जाल दी यह पीन है बैटरी का जो आउटपूट है का अ कि और तो बाकी तो ठीक है यह एक समी बेग़ाए है सब सार। सारे होगा है यह लइट यह बह स Audio in करता है तो लाइट भी यूज कर सकते हैं नो पर ये मोटर का घबर है जो मैंने लकडी का बनाया है का शहीं यह मोटर स्ट होग bakery का हुआ है ंफने का लगाया हुआ है कि इसको अंदर में आप देख रहा है कैसे है इधर यहां पर देखा है लाइट मैं दिखा रहा हूं यहां यहां पर स्वल्डिन्ग है यह स्वल्डिन्ग डुच्छ कर गाइगा तो यह स्लैडिंग करने में कोई ड़ए लिए और मोटे अच्छा परफॉर्म भी करेंगा और इसमें अंदर में देख रहे आपका transfer लगा हुआ है इसमें टैच करते हुए यहां पर फिर ठका हुए यह वायर आपको दी करहों कर देख रहा हुए है इ।क यहां पर साइट मैं लगा हुए नकार house है दोनों साइड में वायर व कि तो अब इसका सिंब्ल करतेख से लगाद परी अच्छा स्विग्वागोम Malcolm भी है अब बैटरी इसमें लगाएंगे बैटरी लगा कर अब इसको फिर कनेक्शन करेंगे अलो फ्रेंड्स तो अभी सारे मैंने कनेक्शन कर दिया है यह सर्किट है जो मैंने दिखाया था आपको डेगलोटर वाला है और बैटरी को मैंने फिक्स कर दिया है एक पोजीटिव नीगेटिव इसको भी कनेक्शन कर दिया अलुट अब टेस्ट करते हैं ऊधिए के प्रेंड्स जाली लग चुका हैं जाली भी लगा दिया है और शिर्फ कभर लगाना है जो कि बैटरी सब सब लगा दिया इसमें और यह इसका बफ़र है और नीचे का यह प्लेट इसका इसको बस यह फिटिंग करना है इतना भी समान है जो मैंने ओनलाइन मगवाया है उसका लिंक मैं सारे डिस्कुर्शन में दे दूंगा आप वहां से खरी सकते हो हाथ फ्रेंड्स बिल्कुल रेड़ी है सब कुछ फिटिंग हो चुका है यह स्लाइड हो रहा है आप श्लाइड में बहुत लिक्त नहीं है बिल्कुल और अब इसको अप्रेट करते है विस्कुल काफी अच्छा है ऐसे बैसे में को लिक्त नहीं है गया है कि लाइट लिएश के साफ लाइट लिएंस आप अट लइए बैक गवायर बैस तो यहां पर इसका नाच है जो कि लूज करने के बाद इसको आय पर जाइश करने के लिए यहां कर दियो इसका चारजर यह दिखेंगे चारजर यह चारजर यह चारजिए पॉइंट है यहां पर मैंने यह एमसी लगा दिया इसमें यह चारजर यहां पर लगेगा और यह चारजर है यह हम लगा देंगे लग्टि सुटी में यहां पर बैटरी चारज भी होगा और चलेगा भी तो पर अलग फ्रेंट्स तो कैसा लगा मेरा अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो लाइक और फिंदल कमेंट जरूर करना और हाँ अमारे चैनल पर नए हो तो मिलान चैनल आप लोग तक सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि इससे भी अच्छा अच्छे वीडियो आप लोग तक पहुंचते रहें झाल